Crime in Bollywood, a brand new series, starts June 24th, 9.30 p.m. Only on Zoom, 100% Bollywood. Well, बच्चन हो यह सल्मान खान, आईफा उओद्स में स्टार्स का जल्वा तो खूब रहा. लेकिन Bollywood स्टार्स के जल्वे पर भारी पड़ गया कुलम्बो की गर्मी का जल्वा, जिसके चलते ये सारे स्टार्स गर्मी और पसीने के मारे यही कहते रहे. जी हाँ, जून के महीने में ग्लामर साइफा आवार्च फंक्शन के लिए कॉलम्बो पहुँचे Bollywood स्टार्स के दिल से भी यही आवाज निकल रही थी. लेकिन बिचारे करते भी क्या, शिम्ला तो जा नहीं सकते थे. इसलिए अपना पसीना, I mean अपना दर्ध हमारे साथ और अपने दोस्तों के साथ ही बाट लिया. और इस दर्ध से नहीं बच पाए AIFA 2010 के सबसे बड़े स्टार सलमान खान भी. देथरी के ग्रीन कार्पेट पर उत्रे सलमान ब्लाक ब्लेजर और रॉयल ब्लू शॉर्ट पहन कर. लेकिन अपनी एर कंडिशन कार से उतरते ही अनिल कपूर के गले मिलकर बाट लिया अपना पसीना. यही नहीं गर्मी के मारे सल्लू भाई इतने परिशान हो गए कि आर देखाना पार बस कर दी ये गुस्ताखी. और जब उससे भी सल्लू भाई का पसीना नहीं धवा तो उन्हें उतारना पड़ा अपना ब्लेजर. वही बिल्लो रानी बिपाशा बासु का हाल भी कुछ ऐसा ही था जिनके दिल से निकल रही थी ये आवाज. भाई आइफा के ग्रीन कार्पिट पर पिंक और रेड के कॉम्बिनेशन वाली साडी में सजधश कर उत्री थी बिल्लो रानी. लेकिन इससे पहले कि उनके जिगर की आग वहाँ के लोगों पर कहताती, बिपाशा खुद ही हो गई जून की गर्मी का शिकार. और जब हमने उनसे अपनी साडी दिखाने के लिए कहा, तो उन्होंने अपने लंबे एक्स्टेंशन्स वारी जुल्फों के साए में छुपा लिया अपना पसीना. यही नहीं जब हमने तीन दिनों के दौरान उनका एक्स्पिरियंस पूछा, तो गर्मी की मारी बिपाशा ने मांग कर दी एर कंडिशनिंग की. Day 3 के ग्रीन कार्पिट पर वैसे तो सभी स्टास सूट बूट पहन कर आये थे, लेकिन जैसे जैसे गर्मी का हैसास बढ़ने लगा, स्टाइल स्टेटमेंट की परवाना कर रितिक रोशन और कई आक्टर्स के लिए बलेजर उतारने का सिलसिला शुरू हो गया. वैसे गर्मी का ये कहर तो स्टास पर आयफा के Day 2 पर हुए चारिटी क्रिकेट माच से ही शुरू हो गया था, जब कड़कती धूप में क्रिकेट खेलने निकले सलमान, रितिक, सोहेल और बैनी अदर्स, सबके शहरों पर दिखा जून के महीने का पसीना, सोहेल तो यहाँ गंजी में ही उतर आए, तो बिपाश अबासु यहाँ भी दिखी गर्मी से परिशान, कुलमिला का स्टार्स हो या उनके बॉडिगार्ट्स, ग्रीन कार्पिट हो या क्रिकेट मैच का मैदान, तीन दिनों के आईफा अवार्ड फंक्शन में जून की गर्मी ने स्टार्स को ऐसा परिशान किया, कि अब मुंबई लोट कर अगर ये स्टार्स शिमला निकल जाएं, तो इच वोन बी अ सप्राइस फॉर आस।